Hi everyone, सो आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले codechef starters 52 का problem minimum sum. Before moving on, make sure you like the video and subscribe to the channel for more such amazing videos. So as always, let's start by understanding the question minimum sum. You are given an array a1 a2 up to an of length n. ठीक है, क्या बोला गया है कि हमें एक एरे दिया गया है इनपुट में जिसमें कि n elements है a1 a2 a3 up to an। ठीक है, एरे की लेंथ कितनी है n। Okay, you can perform the following operation any number of times, possibly zero times. ठीक है, अब हमें नीचे एक ऑपरेशन की डेफिनेशन दी गई है और बोला गया है कि ये ऑपरेशन हम any number of times perform कर सकते हैं। ठीक है, पॉसिबली ज़ीरो, अगर चाहे तो ना भी परफॉर्म करें। Choose two indices I and J and replace either A I और A J with G C D A I comma A J. ठीक है, ऑपरेशन एक ऑपरेशन में हमें क्या करना है कि दो इंडाइसेस सिलेक्ट करने हैं आई और जे, और ए आई को या तो G C D of A I A J से रिप्लेस करना है या तो फिर ए जे को G C D of A I A J से रिप्लेस करना है। ठीक है, ये एक ऑपरेशन के डेफिनेशन हो गई। Okay, find the minimum possible sum that is a one a two a one plus a two plus a three up to plus a n that you can achieve and output that. ठीक है, तो हमें आउटपुट में क्या बताना है कि ये ऑपरेशन अगर हम इस एरे पे एनी नंबर ऑफ टाइम्स करें, मतलब कि दो इंडाइसेस सिलेक्ट करके किसी भी एक एलिमेंट को उन दोनों के जीसीडी से रिप्लेस कर दे, तो हमें बताना है कि minimum value of A one plus A two plus A three plus A N, पूरे एरे के सारे एलिमेंट्स की मिनिमम सम क्या हो सकती है। ठीक है, आई होप क्वेश्चन क्लियर है। अब इसके कंसेप्ट पे मूव करता है। सो, अब यहाँ पे अगर कंसेप्ट की बात करें तो जैसा कि हमें इनपुट में क्या दिया गया है, हमें इनपुट में एक एरे ए दिया गया है जिसकी लेंथ क्या है, एन है, और हमें इस एक्सप्रेशन को मिनिमाइज करना है, minimum of A one A two up to A N. ठीक है, अब एक बात समझो, अगर हमें इसको मिनिमाइज करना है तो हमें इन एलिमेंट्स को इंडिविजुअली मिनिमाइज करना पड़ेगा। इसको मिनिमाइज करने के लिए हमें एक ऑपरेशन दिया गया है और ये ऑपरेशन हमें बोला गया है कि हम any number of times perform कर सकते हैं। ऑपरेशन क्या है कि पहले कोई भी दो इंडाइसेस सिलेक्ट करो आई और जे, फिर इन दोनों के बीच का जीसीडी निकालो, मतलब GCD of A I comma A J. उसके बाद ए आई को या तो जीसीडी से रिप्लेस करो या तो ए जे को जीसीडी से रिप्लेस करो, राइट। अब एक बात समझो, जब भी मैं ये ऑपरेशन करूंगा तो ए आई या ए जे जिसको भी रिप्लेस करूंगा उसकी वैल्यू या तो उतनी ही रहेगी या तो कम रहे, कम हो जाएगी, because we know that GCD of two elements is less than equal to the minimum of the two elements. तो वो हो गया, तो ऑब्वियसली इससे इसकी वैल्यू कम होगी। तो अब बात आती है कि भाई आ, कितने ऑपरेशंस करने पड़ेंगे या तो फिर किस तरह से करने पड़ेंगे, क्योंकि रैंडमली हम जब तक हमें वैल्यू कम हो रही है हम ऑपरेशंस अगर रिकर्सिवली ब्रूट फोर्स से करते रहेंगे तो वो तो बहुत टाइम लिमिट हो जाएगा। तो हमें यहाँ पे कुछ लॉजिकली सोचना पड़ेगा। अब यहाँ पे अगर आप थोड़ा और ध्यान से सोचोगे तो आपको पता चलेगा कि आप इंडिविजुअली इन एलिमेंट्स की वैल्यू की एक थ्रेशोल्ड से कम नहीं कर सकते। और वो थ्रेशोल्ड क्या है? It is the largest factor which is present in all the elements. मतलब कि let's say F is the largest factor present in all elements, ठीक है। अब एक बात समझो, अगर एफ सब में प्रेजेंट है, मान लो मैं एरे को इस तरह से रिप्रेजेंट करता हूँ, F A one dash, F A two dash up to F A N dash, ठीक है। अब मान लो मैं ए वन और ए टू के बीच में कुछ ना कुछ ए वन और ए टू का जीसीडी लेता हूँ और ए वन को उससे रिप्लेस कर देता हूँ, मतलब कि A one equal to GCD of A one comma A two. Now that value could be larger than F, I agree, it could be larger than F. So A one equal to GCD of A one comma A two, ठीक है। Let suppose it is F into F one, क्यों? क्योंकि एफ जो है वो सब में कॉमन है तो वो तो आएगा ही, और एफ वन जो है वो ए वन डैश और ए टू डैश में कॉमन है, ठीक है। अब मैं क्या करूंगा, A one equal to G C D of A one comma A three, तो एफ तो है ही दोनों में। Now let's say it becomes F two, ठीक है। तो ऐसा अगर मैं एंड तक करता रहा, A one equal to G C D of A one comma A two, then I would get F into F N A one से लेके यहाँ पे ए एन तक, ठीक है। This would be N minus one, ठीक है। अब एक बात समझो, यहाँ पे F into N minus one should be equal to one, because सभी के बीच में जो लार्जेस्ट कॉमन फैक्टर है वो एफ है। अगर ये दो F, F into N, F N minus one अगर ग्रेटर देन वन है, इसका मतलब F into F N minus one is the largest factor which is present in all the elements. लेकिन हमने पहले ही बोल दिया कि largest factor which is present in all the elements is F, ठीक है, क्योंकि हमने फर्स्ट एलिमेंट का बाकी सभी के साथ जीसीडी ले लिया, ठीक है। तो सभी में से हमने जो जो कॉमन फैक्टर थे वो रहने दिए, लेकिन एंड में ये एफ ही होना चाहिए जो कि सब में प्रेजेंट है, तो F N minus one should be equal to one. तो इसका मतलब ये एलिमेंट हो गया एफ के बराबर, जब हम ये सारे ऑपरेशंस करेंगे उसके बाद। अब इससे कम वैल्यू हो ही नहीं सकती, ठीक है। तो अब हम क्या कर सकते हैं, हम बाकी के सारे एलिमेंट्स को इससे रिप्लेस कर सकते हैं। वो कैसे कर सकते हैं, अब मुझे क्या करना है, A two equal to G C D of A one A two. अब मुझे पता है ए वन की वैल्यू एफ है, ए टू में भी एफ फैक्टर कॉमन है, तो ये क्या हो जाएगा, G C D of F comma F A two dash, ये क्या हो जाएगा एफ।
Similarly A three, similarly A four, similarly A five up to A N. तो सभी के सभी एलिमेंट्स की वैल्यू एंड में क्या हो जाएगी, एफ के बराबर, which is the largest factor which is present in all the elements, और उससे कम हम नहीं कर सकते क्योंकि अब किसी भी पेयर के बीच में आप जीसीडी लोगे वो एफ ही रहेगा, उससे कम नहीं होगा। ठीक है, तो यहाँ पे कंसेप्ट क्या क्लियर हो गया कि हमें सभी एलिमेंट्स के बीच का जीसीडी निकालना है और वो वैल्यू सभी एलिमेंट्स में आ जाएगी। मतलब कि अगर हम सारे पूरे एरे का जीसीडी निकालें वो एक फॉर लूप में हो जाएगा, तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, मान लो वो वैल्यू आती है G, G is the GCD between all the elements, it is the largest factor which is present in all the elements. तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, G into N. I hope concept clear है। इंप्लीमेंटेशन देख लेते हैं, काफी सिंपल है बट फिर भी एक बार देख लेते हैं। सो, अब यहाँ पे इंप्लीमेंटेशन की बात करने से पहले I would like to tell you about Newton School's full stack development course, जिसमें कि आप एनरोल होकर एक रॉकस्टार डेवलपर बन सकते हो and you can get a placement from five L P up to forty L P A. The students who were previously enrolled at Newton School are already working at top companies of India like Zomato, Deloitte, Unacademy, etc. Also यहाँ पे बेस्ट पार्ट ये है कि यहाँ पे पे आफ्टर प्लेसमेंट प्रोग्राम है, विच मीन्स that जब तक आपको फाइव एल पी ए या उससे ज़्यादा का प्लेसमेंट नहीं मिल जाता तब तक आपको कोई भी फीस पे नहीं करनी है। So make sure if you want to become a rockstar developer then you get registered yourself at the link which is given there in the description. Now coming to the implementation part, हमने क्या डिस्कस किया था कि सभी एलिमेंट्स के बीच में जीसीडी निकालेंगे, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, और फिर that factor into n would be our answer. कैसे वो कंसेप्ट में हमने डिटेल में देखा। तो अभी सभी एलिमेंट्स के बीच का हाईएस्ट कॉमन फैक्टर कैसे निकालता है, सभी एलिमेंट्स uh, के बीच का जीसीडी। हम पहले दो एलिमेंट्स के बीच का जीसीडी निकालेंगे, फिर उस जीसीडी और थर्ड एलिमेंट के बीच का जीसीडी निकालेंगे, फिर जो जीसीडी मिलेगा उसको और फोर्थ एलिमेंट को पेयर वाइज करके जीसीडी निकालेंगे एंड सो ऑन। तो लेट्स से सबसे पहले तो g equal to a of zero में ले लेता हूँ। Now for i equals to one, i is less than n, i plus plus, g equal to GCD of g comma i, sorry g comma a of i, ठीक है। तो और ये जीसीडी का फंक्शन कौन सा होगा, यूलर वाला, GCD of a comma b, if a modulo b equal to equal to zero then return b, else return GCD of b comma a modulo b, ठीक है। ये फंक्शन ये वाला होगा जीसीडी का। तो एंड में हम जब निकलेंगे तो जी में हमारे पास क्या होगा, the highest common factor which is present in all the elements. तो हम सभी एलिमेंट्स को इससे कम नहीं कर सकते। सो, अगर हम मिनिमम वैल्यू सभी एलिमेंट्स की ये कर सकते हैं तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, सभी एलिमेंट्स का sum G into N, because सभी एलिमेंट्स की मिनिमम वैल्यू पॉसिबल जी है और टोटल एन एलिमेंट्स है। टाइम कॉम्प्लेक्सिटी की बात करें तो ये हो जाएगा बिग ओ ऑफ एन। ये फंक्शन है वो कांस्टेंट uh, टाइम में होगा as compare to the value of n, ठीक है। बहुत कम स्टेप्स लेता है ये, और summation of n over all the test cases less than equal to three into ten की पावर फाइव दिया गया है, तो ये गिवन टाइम में इजीली हो जाएगा। आई होप कि आपको क्वेश्चन कंसेप्ट इंप्लीमेंटेशन तीनों क्लियर है। इसका सोल्यूशन कोड मैंने कमेंट्स में प्रोवाइड किया है। Thank you.